अस्सलाम बच्चों, अगर आपकी उम्रें आ, कोई छः साल, सात साल, साढ़े सात साल है ना, तो फिर आप ज़रूर इसको आ, इस वीडियो को देखिए, सुनिए और जो कुछ मैं बताती हूँ, जो काम, वो ज़रूर कीजिएगा, ठीक है? मज़े का काम है। अच्छा, तो सबसे पहले तो मैं इस किताब से अपनी आ, आपके लिए पढ़ रही हूँ दोस्ती। हम्म, दोस्ती। एक जो था ना वो अकेला था, एक अकेला था। दो आया तो खुश हो गया। एक ने अपनी दो उंगलियां आगे बढ़ाई, यूं। आप करते हैं ना दोस्ती इस तरह से? हम्म। और उसने कहा, उसने पूछा, मुझसे दोस्ती करोगे? दो ने भी अपनी दो उंगलियां आगे बढ़ाई, ठीक है, उसने भी आगे कर दी। चार उंगलियां मिल गई, एक और दो की दोस्ती हो गई। दोनों ने मिलकर फिर बहुत सारे दूसरे दोस्त बनाए, ठीक है। अच्छा, तो आप अब मुझे बताइए कि आपके कितने दोस्त हैं और उनके नाम क्या हैं, और उनके नाम आप लिख भी सकते हैं अगर आप लिखना जानते हैं, ठीक है ना। अच्छा, और जब आप किसी से नाराज़ होते हैं तो ये बताइए कि अगर आप नाराज़ हों तो क्या करना चाहिए? हम्म, क्या कहा? दोस्ती कर लेनी चाहिए। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और फिर जब दोस्ती कर लेते हैं तो फिर क्या होता है? फिर होता है खेल। तो ये अब अगला मैं पढ़ती हूँ सबक। पानी लबालब भरा था, उसमें बच्चे शपाशप खेल रहे थे, मतलब शपाशप कर रहे थे। फिर निदा और समीर आए, हम्म, और धम, दोनों गिर पड़े। निदा हंसने लगी, समीर बिलक बिलक कर रोने लगा। बस खेल खत्म, सब समीर को बहलाने लगे। अच्छा, अब आप ऐसा कीजिए कि एक कागज़ की नाव बनाइए, कश्ती बनाइए, और अगर आपके घर में पानी जमा है तो वहाँ उसको चलाइए, और अगर नहीं तो आप किसी भी बड़े बर्तन में पानी भरकर और ये कर सकते हैं, मगर पहले ज़रा अम्मी अब्बू से पूछ लीजिएगा, ठीक है ना। आपको पानी में खेलना अच्छा लगता है, पसंद है? बारिश में नहाना भी पसंद है? तो अपने जो भी पसंदीदा खेल है ना, उनके नाम बताइए और उनकी एक फहरिस्त बनाइए, उनके नाम लिखिए कौन कौन से खेल आपको पसंद हैं।
आपके ख्याल में निदा क्यों हंसी थी? और आपके ख्याल में समीर क्यों रोया था? और फिर मुझे ये भी बताइए कि जब आ, कोई गिर जाए या किसी को चोट लगे तो क्या उस पर हंसना अच्छी बात है हुँ? या बुरी बात है? अच्छा, अब मैं पढ़ती हूँ पानी पेट में। आपको पता है पानी को ग्लास में डालो तो वो ग्लास जैसा मतलब उसकी शक्ल जो है वो ग्लास जैसी हो जाती है। पानी बोतल में डालो तो वो बोतल की शक्ल का हो जाता है। बाग को पाइप से पानी पिलाते हैं, है ना? अच्छा, फिर पानी जो है वो पाइप की शक्ल इख्तियार कर लेता है। हम जब पानी पीते हैं तो क्या होता है? हमारे पेट की शक्ल का हो जाता होगा। बिल्कुल। तो अब आप पानी को किसी ग्लास में, बोतल में या किसी और चीज़ में डालकर देखिए कि उसका आ, उसकी जो शक्ल है वो कैसे बदल जाती है। और मुझे ये भी बताइए कि आप दिन में कितने ग्लास पानी पीते हैं, ठीक है? और पानी कहाँ कहाँ होता है उसकी भी आप फहरिस्त बना सकते हैं। अच्छा, गंदा पानी अगर हम पी लें तो उससे क्या हो सकता है, मालूम है आपको? हम्म सोचिए, सोचकर बताइए कि गंदा पानी क्यों नहीं पीना चाहिए, क्यों सिर्फ साफ पानी पीना चाहिए। अच्छा भाई, अब एक और जो इसमें है वो है हम सब दोस्त। हमने दोस्तों की बात की थी ना, तो नीला पीला लाल काले मेरे बाल, उसकी आंखें नीली, गाल लाल लाल, उसकी नाक लंबी, मेरी नाक चपटी। हम सारे दोस्त हैं, बहुत प्यारे दोस्त हैं। अच्छा, ये बताइए कि आप जब अपने दोस्तों को देखते हैं तो आप यकीनन इसीलिए बल्कि वो आपके दोस्त हैं कि बहुत सारी जो बातें हैं वो आप को अपने जैसी लगती हैं। हुँ? हो सकता है उनका मिजाज, उनकी दोस्ती, उनके साथ खेलना, उनकी पसंद, उनकी नापसंद, वो सब आप में हो सकता है कि मुश्तरक हो, हो सकता है कि ना भी हो, लेकिन सबकी शक्लें फ़र्क है, है ना? शक्ल फ़र्क है, जो आपकी आंखें, नाक, आपके कान, आपके बाल, आपका रंग, हो सकता है बहुत सारे फ़र्क हों, है ना? अच्छा, लेकिन आ, फिर भी वो हमारे दोस्त होते हैं और ये सबसे ज़्यादा अच्छी बात है। और ये भी बताइए कि आपको अपने दोस्त की कौन कौन सी आदतें पसंद हैं। हुँ? अब हम आ, ये आखिरी चीज़ पढ़ती हूँ मैं आ, हाथों के बारे में। हाथ हाथ बड़े काम के होते हैं, मानते हैं ना आप? उनसे हम खाना खाते हैं, अम्मी और अब्बू की उंगली पकड़ते हैं, बस्ता खोलकर किताबें निकालते हैं, लिखते हैं, तस्वीरें बनाते हैं। खुश होते हैं तो क्या करते हैं? खुश होते हैं तो हम ताली बजाते हैं यूं दोनों हाथों से। अब सब मिलकर ताली बजाइए। ताली बजाने में कितना मज़ा आता है, जब खुश होते हैं तो ताली बजती है। अच्छा, अब आप एक काम कीजिए कि किसी कागज़ पर यूं अपना हाथ रखिए यूं, और पेंसिल लेकर यूं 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 उंगलियों के गिर्द घुमाइए, तो आपको अपना हाथ बना हुआ उसकी तस्वीर मिल जाएगी। फिर ये कीजिए कि घर में मुख्तलिफ लोग होंगे आपके, है ना, तो उनसे कहिए, वो सब भी अपने अपने हाथ बनाएंगे। फिर आप देखिए, मुकाबला कीजिए कि किसका हाथ बड़ा है, किसका छोटा है, किसकी उंगलियां, अंगूठा कैसा है। ये सब बहुत मज़ा आएगा। उस पर रंग भी कर सकते हैं आप, कुछ लिखना हो तो वो लिख भी सकते हैं। अच्छा, आप मुझे ये भी बताइए कि आपको अपने हाथों से कौन कौन से काम करने पसंद हैं, क्या अच्छा लगता है हाथ से करना? ताली बजाना तो मुझे मालूम है कि आपको पसंद है, लेकिन उसके अलावा भी क्या पसंद है? ठीक है, तो फिर कल मिलते हैं। खुदा हाफिज़।